हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग big bash league में दोस्तों जो मैच खेलाएगा वुमेन्स का, Sydney Sixer women versus Adelaide striker womens के बीच में। इस मैच के लिए दोस्तों वीडियो में ग्रैंड लीग की यूनिक टीम क्रिएट करके दूंगा। दोस्तों अगर आप लोग इस टीम से इस मैच में ग्रैंड लीग प्ले करोगे तो दोस्तों आपकी काफ़ी अच्छी रैंक आने वाली है। साथ में दोस्तों आपको मैं अपने कल के मैच की टीम दिखाऊंगा। भाई 800 प्लस हमारी टीम थी, भाई क्या ही टीम बनी थी और 9 प्लेयर पूरे ड्रीम टीम के थे, वो भी मैं आपको टीम दिखाने वाला हूँ। साथ में दोस्तों आपको इस वीडियो में भी पता चलने वाला है कि दोनों टीम की तरफ से कौन कौन से बॉलर रहेंगे जो कि अपने 4 ओवर कंफर्म बॉलिंग करने वाले हैं, कौन से बॉलर का ओवर आज के मैच में आपको कट होता हुआ दिखेगा, बैटिंग सेक्शन में दोस्तों कौन सा प्लेयर है जो कि आज के मैच में फ्लॉप हो सकता है। आज के मैच के लिए दोस्तों आपको अपने टीम से ग्रैंड लीग के किस प्लेयर को ड्रॉप करके चलना है। साथ में दोस्तों सिडनी सिक्सर और एडिलेड स्ट्राइकर की तरफ से कितने ट्रम्प कार्ड प्लेयर आपको अपने ग्रैंड लीग की टीम में रखने, कैप्टन वाइस कैप्टन आपको जीएल का किसको देना है, सब कुछ दोस्तों आपको इस वीडियो में पता चलेगा। जितना भी मन में आपके कंफ्यूजन है, डाउट्स है इस मैच के लिए दोस्तों, सारा डाउट्स कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। सिर्फ आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिएगा। थोड़ा सा दोस्तों समय दीजिएगा अगर आपको पैसा कमाना है इस मैच में, चाहे स्मॉल लीग खेल लो चाहे ग्रैंड लीग खेल लो, वीडियो को पूरा देख के जाओगे तो बहुत कुछ दोस्तों आपको सीखने और समझने को इस वीडियो में मिलने वाला है। अब दोस्तों देखो ये कल का मैच, ठीक है, जो कि हॉवर्ट हैरिकेन्स और यहाँ पर दोस्तों सिडनी ग्रीन वुमेन्स के बीच में दोस्तों मैच खेला गया था, ठीक है। मैंने टोटल 3 टीम बनाया था दोस्तों, कॉन्टेस्ट नहीं ज्वाइन कर पाया था किसी वजह से। अब इन 3 टीम दोस्तों मैंने अपने टेलीग्राम पर भी दिया था। अब देखो ये टीम थी अपनी टीम 2, क्या ही ज़बरदस्त दोस्तों परफॉर्मेंस दिया इसने। पूरे के पूरे यहाँ पर दोस्तों 9 प्लेयर ड्रीम टीम के आए हैं दोस्तों। और मिनी ग्रैंड लीग दोस्तों इस टीम से बहुत सारे हमारे मेंबर्स ने विन किया हुआ है। जाके आप लोग टेलीग्राम भी देख लेना, लिंक दोस्तों टेलीग्राम का हमने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाके चैनल भी ज्वाइन करके रखना, वहाँ पर हर मैच की हम लोग टीम भी देते हैं और जाके रिजल्ट भी देखना भाई क्या हमारा रिजल्ट आया था और क्या मैंने टीम दिया था। काफ़ी भयंकर दोस्तों टीम बनी थी और भाई सिर्फ कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करना था, कैप्टन एन कैरी को करना था, वाइस कैप्टन एस बेट्स को करना था, यहाँ पर हैग्रे ग्राम को करना था। मेरे भाई ग्रैंड लीग में आप काफ़ी टॉप की रैंक लेके आ सकते थे, 2-3 लाख रुपए इसमें मैच में विन कर पाते थे। लेकिन दोस्तों मिनी ग्रैंड लीग फिर भी हमने विन किया, जितने भी 10,000 के स्पॉट्स वाली थी ना भाई, सारे के सारे हमने वहाँ पर विन किया। जाके आप लोग टेलीग्राम पर देख लेना क्या ही ज़बरदस्त हमने टीम बना के दिया था, और प्रूफ भी आप चेक कर लेना मेरे भाई, ठीक है। देखो दोस्तों दोनों टीम्स का हम लोग रिसेंट फॉर्म की बात करें तो सिडनी सिक्सर्स पिछला मुकाबला दोस्तों यहाँ पर विन करके आ रही है और वहीं पर दोस्तों एडिलेड स्ट्राइकर हार के आ रही है। ये मैच दोस्तों खेला जाएगा नॉर्थ सिडनी ओवल में मेरे भाई, ठीक है। और ये बैटिंग पिच मिलने वाली है दोस्तों और यहाँ पर पेसर्स के लिए भरपूर मदद है, लेकिन स्पिनर्स भी दोस्तों आपको विकेट निकालते हुए दिखेंगे, गेम में आपको स्पिनर्स भी आते हुए दिखने वाले हैं। बाकी यहाँ पर दोस्तों 15% बारिश का मौसम का चांस बताया गया, लेकिन आपको पूरे मैच आपको देखने को मिल जाएगा, एंजॉय कर सकते हो आप लोग। लास्ट यहाँ पर 5 टी ट्वेंटी की बात करें तो यहाँ पर एवरेज स्कोर दोस्तों 148 रन का मेरे भाई, ठीक है, जो कि प्योर बैटिंग पैराडाइज पिच है दोस्तों। अगर वुमेन्स के गेम में 150 रन का एवरेज स्कोर दिखा रहा है तो भाई मान के चलो कि इस मैच में दोस्तों आपको बैट्समैन को काफ़ी तगड़े तगड़े भाई छक्के और चौके मारते हुए आप देखने वाले हो, ठीक है। टोटल विकेट इस ग्राउंड पर दोस्तों 5 टी ट्वेंटी में 52 गिरे, जिनमें से यहाँ पर पेसर्स ने दोस्तों 31 और स्पिनर्स ने दोस्तों 21 विकेट निकाला हुआ है, ठीक है। सिर्फ 10 विकेट का दोस्तों डिफरेंस है, फास्ट बॉलर 31 विकेट निकाल रहे हैं और स्पिनर्स दोस्तों 21 विकेट निकाल रहे हैं। तो आपको दोनों को दोस्तों आपको अपने टीम में लेके चलना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पर हेड टू हेड में दोस्तों एक टीम काफ़ी आगे दिखाता हूँ मैं यहाँ पर, दोनों टीम्स के बीच में 11 मुकाबले खेले गए हैं, सिडनी ने अभी तक सिर्फ यहाँ पर दोस्तों तीन मैच को विन किया हुआ है, एडिलेड ने यहाँ पर दोस्तों आठ मैच को विन किया हुआ है मेरे भाई, मतलब सौ मैच में से अस्सी मैच एडिलेड स्ट्राइकर ने विन किया हुआ है और तीस मैच सिडनी ने विन किया हुआ है। तो काफ़ी दोस्तों जमीन और आसमान का है फर्क। लास्ट का मुकाबला देखेंगे दोनों टीम्स के बीच में, आखिरी मुकाबला कब खेला गया था, ये अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस को खेला गया था दोस्तों, नॉर्थ सिडनी ओवल इसी ग्राउंड पर दोस्तों खेला गया था, जो कि यहाँ पर एडिलेड स्ट्राइकर्स ने दोस्तों सात विकेट से दोस्तों इस मैच को विन किया था मेरे भाई, ठीक है। तो भाई लास्ट का मुकाबला भी इसी ग्राउंड पर खेला गया था और एडिलेड स्ट्राइकर भी दोस्तों मैच को विन किया था। तो यहाँ से दोस्तों मैं आपको ग्रैंड लीग की यूनिक टीम क्रिएट करके देने वाला हूँ। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी विनती है कि अभी तक अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करके दोस्तों बेल आइकन की घंटी को ऑन कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि नेक्स्ट मैच की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। जब मैं लाइव आऊँ या जब मैं, मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। विकेट कीपर में दोस्तों आपको दो विकेट कीपर दिखेंगे, बी पैटसन और एस ब्रेस, दोनों ही दोस्तों काफ़ी तगड़ी है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बी पैटसन को आपको बैटिंग फर्स्ट में ट्राई करना है, बाकी एस ब्रेस को आप बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड दोनों में ट्राई कर सकते हो। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, उसका रीजन है। बी पैटसन की बात करें तो दस परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में उतना इन्होंने कुछ किया नहीं था। बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो पाँच नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है। रिसेंट फॉर्म सात रन का स्कोर किया, उससे पहला बत्तीस रन, उससे पहला सोलह रन का स्कोर करके आ रही है। एस ब्रेस की बात करें ना तो नाइन्टी फोर परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में फिफ्टी नाइन पॉइंट देके आ रही है। इनका जो दोस्तों बैटिंग ऑर्डर है ना, टॉप के बैटिंग ऑर्डर है मेरे भाई, ठीक है। चार नंबर पे इनका बैटिंग ऑर्डर है, पिछले मैच में छत्तीस रन का स्कोर करके आ रही है, उससे पहला दोस्तों सत्ताईस, उससे पहला पाँच रन का स्कोर करके आ रही है मेरे भाई, ठीक है। तो आप यहाँ से चाहे ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो, चाहे आप यहाँ से स्मॉल लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो, तो एस ब्रेस आपके टीम में होनी ही चाहिए मेरे भाई, ठीक है। बाकी यहाँ पर बी पैटसन को आप रोटेशन में ट्राई कर सकते हो, एक टीम में इनको ड्रॉप करके यहाँ से ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक टीम क्रिएट कर रहे हो जीएल की फिक्स के रूप में ग्यारह प्लेयर का, तो आप यहाँ से एस ब्रेस के साथ में जाइएगा मेरे भाई, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले एलिजा पेरी का। दोस्तों 98 परसेंट सिलेक्शन है, एक सौ छिहत्तर पॉइंट अभी तक दे चुकी है। पिछले मैच में दोस्तों इक्यासी रन बनाया, दो विकेट भी निकाला, पूरे चार बार आपको बॉलिंग भी कंफर्म करके देगी दोस्तों, ओपनिंग करने के लिए आएगी, ठीक है। हालांकि दोस्तों देखो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इसने बॉलिंग एक भी ओवर नहीं कराया था, लेकिन दोस्तों जितने भी टी टी ट्वेंटी की लीग होती है ना, डोमेस्टिक लीग होती है या जो भी टी ट्वेंटी की लीग होती है, उसमें बॉलिंग करते हो आपको हर मैच में दिखेगी, ठीक है। तो इस मैच में भी दोस्तों बॉलिंग करते हुए आपको दिखेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन भी दोस्तों आप इसको ट्राई जरूर कीजिएगा, कॉमन प्लेयर रहने वाली है मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से आप अपनी टीम में इसको पिक करके चलिएगा, ओपनिंग करने के लिए आने वाली है। लॉरा वोल्डर की बात करें तो दोस्तों देखोगे यहाँ पर पचहत्तर परसेंट इनका सिलेक्शन, पिछले मैच में दोस्तों दस पॉइंट दिया, फ्लॉप गई थी मेरे भाई, ठीक है। इनकी जगह पे ड्रीम टीम में यहाँ पर दोस्तों कैट मैक आ गई थी, तो उनके साथ में ओपनिंग करने के लिए आती है। लेकिन दोस्तों मैं इसको फिर से अपनी टीम में भरोसा जताऊंगा, मैंने इसको अपनी टीम में पिछले मैच में भी लिया था, ये मेरे को दोस्तों लग रही है कि इस मैच में चल सकती है मेरे भाई, ठीक है। तो आप अपनी टीम में इसको जरूर लेके जाइएगा, ओपनिंग करने के लिए दोस्तों आने वाली है। और इसको अगर बैटिंग फर्स्ट करते हो तो आप इसको वाइस कैप्टन भी दोस्तों ट्राई जरूर कीजिएगा। एच हैमरेज की बात करें ना तो दोस्तों यहाँ पर 53 परसेंट इनका सिलेक्शन है, 60 पॉइंट दोस्तों पिछले मैच में देके आ रही है। सिडनी सिक्सर की तरफ से आपको ये ओपनिंग करते हुए दिखेगी एलिजा पेरी के साथ में। दोस्तों देखो पिछले मैच में इसने 30 रन का स्कोर किया, उससे पहला जीरो, उससे पहला चार रन का स्कोर करके आ रही है। आप, आप इसको कब ट्राई करोगे अपनी टीम में, जब यहाँ पर दोस्तों सिडनी सिक्सर सेकंड इनिंग में दोस्तों बैटिंग करेगी तब ट्राई करना मेरे भाई, ठीक है। बैटिंग फर्स्ट में दोनों टॉप ऑर्डर में से किसी एक टॉप ऑर्डर बैट्समैन को आप ड्रॉप करके चलिएगा, बहुत कम मौका होता है दोस्तों कि दोनों टॉप ऑर्डर चले, दोनों में से एक बंदा जरूर फ्लॉप हो जाता है दो से तीन ओवर के अंदर मेरे भाई, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने एलिसा पेरी को अपनी टीम में रखा, क्योंकि दोस्तों आपको बॉलिंग भी करके देगी, चार ओवर प्लस बैटिंग भी करके देगी। ये भाई बॉलिंग करने वाली नहीं है, ठीक है, आपको फील्डिंग से कुछ पॉइंट दे सकते हैं, एक दो कैच पकड़ के, बाकी इसके ऊपर आप बैटिंग के ऊपर ही निर्भर कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। तो बैटिंग सेकंड करेगी एस एस तो मैं अपनी टीम में जरूर लेके जाऊँगा, लेकिन बैटिंग फर्स्ट करेगी तो यहाँ से ड्रॉप करके चलूँगा और आपको भी बोलूँगा ड्रॉप करके चलना। के मैक सिलेक्शन बहुत कम था पिछले मैच में, अगर हम लोग कंपेयर करें आज के मैच का सिलेक्शन के, हम दोनों को कंपेयर करें, पिछले मैच में 48 पॉइंट देके आ रही है, 37 रन का स्कोर किया, उससे पहला दो रन का, उससे पहला 42 रन का स्कोर किया। अभी ड्रीम टीम में इसलिए निकले मेरे भाई क्योंकि यहाँ पर लॉरा फ्लॉप गई थी मेरे भाई, ठीक है। लेकिन हर मैच में दोस्तों के मैक नहीं चलेगी, इस बात को आप ध्यान में रख के चलेगा, लॉरा चल सकती है, के मैक नहीं चलेगी। सेकंड इनिंग में आप ट्राई कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। सेकंड इनिंग में दोनों ओपनर को लेके जा सकते हो, लेकिन बैटिंग फर्स्ट में दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर को ही लेके जाना है। जो मैंने यहाँ पर एस एस के साथ में अप्लाई किया वो आप ए एस के साथ में भी वही चीज़ अप्लाई करना कि दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर को लेके जाना, दोनों ओपनर को आप गलती से भी मत लेके जाना बैटिंग फर्स्ट में, दोनों ओपनर को आप सेकंड इनिंग में लेके जाना मेरे भाई, ठीक है। तो फिलहाल के लिए उनको भी ड्रॉप करके चलेंगे मेरे भाई। उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे दोस्तों एम कैरमिकल, ठीक है, एक परसेंट दोस्तों सिलेक्शन है, कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाली है। पाँच नंबर की प्लेयर मेरे भाई, पिछले मैच में आठ रन का स्कोर करके आ रही है, बैटिंग फर्स्ट है तो आप ट्राई कर सकते हो। एसएस की तरफ से बैटिंग करते हुए देखिए कि पाँच नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है, हारने से नहीं डरते हो तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप करके चलेगा तो आपके लिए बेहतर होगा। एम पेन की बात करें तो दोस्तों पाँच परसेंट सिलेक्शन है, पिछले मैच में छब्बीस पॉइंट देके आ रही है। बैटिंग ऑर्डर की बात करें मेरे भाई, ये आपको एस एस ए एस की तरफ से खेलते हुए देखिए कि बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो दोस्तों तीन नंबर पे इनका बैटिंग ऑर्डर है, पिछले मैच में चौदह रन का स्कोर किया, उससे पहला सात, उससे पहला zero run plus zero wicket. देखो दोस्तों आपके लिए ट्रंप कार्ड प्लेयर साबित हो सकती है बैटिंग फर्स्ट में मेरे भाई, ठीक है, क्योंकि दोस्तों तीन नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है तो ट्राई करना चाहो तो दोस्तों ट्राई कर सकते हो मेगा जीएल में मेरे भाई, ठीक है, और मिनी जीएल में भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क रहेगा, रिस्क है तो इसका मेरे भाई, अगर ये चलेगी तो आपकी टीम भी चलेगी, फ्लॉप गई तो आपकी टीम भी फ्लॉप जाएगी। तो मैं तो रिस्क नहीं लूंगा भाई, इसको ड्रॉप करके चलूंगा। अगर मैं एक टीम क्रिएट करके चल रहा हूँ ना जीएल का, तो मैं इसको अपनी टीम में नहीं रखूंगा। अगर मल्टीपल टीम टीम क्रिएट कर रहा हूँ रोटेशन के साथ में तीन से चार टीम बना रहा हूँ तो फिर मैं इसको अपनी टीम में पिक कर सकता हूँ, लेकिन एक टीम के साथ में जाऊँगा तो नहीं लूँगा मेरे भाई, ठीक है। ऑलराउंडर में बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहला टी एम सी ग्रेथ का नाइन्टी सेवन परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों। एएस के साथ में आपको ओपनिंग एएस के साथ में आपको खेलते हुए दिखेगी एडलेड स्ट्राइकर की तरफ से। बैटिंग ऑर्डर की बात करें ना तो चार नंबर पे दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर है। पिछले मैच में दोस्तों इक्यावन रन का स्कोर किया, बॉलिंग किया, विकेट नहीं मिला। उससे पहले वाले मैच में 27 रन बनाया, बॉलिंग किया, विकेट नहीं मिला। उससे पहले वाले मैच में दोस्तों 32 रन का स्कोर किया, बॉलिंग किया ही नहीं मेरे भाई, ठीक है। ये भी दोस्तों आपको यहाँ पर बॉलिंग करते हुए दिखने वाली है, अच्छी बॉलर रहेगी दोस्तों, जरूर अपने टीम में यहाँ से दोस्तों लेके जाइएगा। दो से तीन ओवर आपको बॉलिंग भी करके देने वाली है, तो मस्ट है पिक है, जरूर लेके जाइएगा। वीसी भी आप इसको ट्राई कर सकते हो। एलिजा गार्डनर की बात करो तो एटी सेवन परसेंट सिलेक्शन पिछले मैच में दोस्तों फ्लॉप गई थी मेरे भाई एलिजा गार्डनर, तीन नंबर की बैट्समैन है दोस्तों, आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए दिखेगी। पिछले मैच में दो रन बनाया, बॉलिंग किया, विकेट नहीं मिला। उससे पहले वाले मैच में बॉलिंग किया, विकेट नहीं मिला। उससे पहले वाले मैच में छह रन बना के एक विकेट इन्होंने निकाला था मेरे भाई। देखो मैं आपको बता देता हूँ पिछले मैच में इसने रन बनाया था कि नहीं बनाया था, दो रन। भाई देखो कोई यहाँ पर हवाबाजी में कोई प्रेडिक्शन नहीं होता, जो भी चीज़ होता है भाई आपके लिए एकदम ठोक बजा के हम लोग लेके आते हैं। दो रन का स्कोर किया था, देखो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, लेकिन मस्ट है पिक रहेगी अपनी टीम में, आप जरूर लेके जाइएगा मेरे भाई, ठीक है। जी बी की बात करें ना तो पचपन परसेंट सिलेक्शन है, एस की तरफ से आपको खेलते हुए देखिए। बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो आठ नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों, लेकिन इसको ऑलराउंडर में डाल रखा है और तिरालीस पॉइंट दिया पिछले मैच में, इसने एक विकेट दोस्तों ये निकालने में कामयाब हो गई थी मेरे भाई, ठीक है। तो आप इसको भी ट्राई करना, अपने टीम में जरूर लेके जाना, क्योंकि दोस्तों बैटिंग आ गई तो बैटिंग से भी आपको पॉइंट देके जाएगी, लेकिन ज़्यादा इसका चांस जो रहेगा ना मेरे भाई, बैटिंग फर्स्ट में आप ट्राई करना, बैटिंग फर्स्ट में इसकी बैटिंग भी आ जाएगी और सेकंड इनिंग में आपको बॉलिंग से विकेट भी निकाल के देके जाएगी मेरे भाई, ठीक है। फिलहाल के लिए दोस्तों हम इसको एलिमिनेट करके चलेंगे, ड्रॉप करके चलेंगे मेरे भाई, ठीक है। वो पेंड्रेस्ट की बात करें तो 89 परसेंट दोस्तों जनता अपने टीम में लेके जा रही है, 56 परसेंट इसका सिलेक्शन है दोस्तों, आपको एडिलेड स्ट्राइकर की तरफ से खेलते हुए देखेंगे। छः नंबर पे दोस्तों बैटिंग ऑर्डर है, पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने उतना कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया, जैसे कि दोस्तों पिछले मैच में नौ रन बना एक विकेट निकालने में कामयाब हो गई थी। उससे पहले वाले मैच में जो इन्होंने दूसरा टूर्नामेंट खेल रही थी उसमें अस्सी रन बना के दो विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में बावन रन बना के दो एक जीरो विकेट निकाला मेरे भाई, ठीक है। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने एक विकेट निकाला था, दिखा देता हूँ मेरे भाई, ठीक है। नौ रन का स्कोर भी किया था इन्होंने और एक विकेट भी निकाला था मेरे भाई, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहेंगी इस मैच के लिए भी ओरला पेंडर ओरला पेंडरगेस्ट को लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे तो इन्होंने चार बार पूरे कंफर्म किए थे और यहाँ पर एक विकेट भी निकाल के आ रही थी मेरे भाई। ओरला को आप यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी दोस्तों अपने टीम का ट्राई कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। एज अ पिक तो आपको अपने टीम में लेके जाना पड़ेगा एज अ प्लेयर मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों है एफ नेकलिन, जो कि दोस्तों ड्रॉप करके चलेगा, उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे और रोटेशन में आप ट्राई करना चाहो तो दोस्तों ट्राई कर सकते हो। हालांकि दोस्तों पिछले मैच में उतना कुछ इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दिया मेरे भाई, ठीक है। एसबेरी एक ट्रम्प कार्ड पिक दोस्तों साबित हो सकती है, अट्ठाईस परसेंट सिलेक्शन, इक्यावन पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दिया हुआ है। पिछले मैच में बीस रन का स्कोर भी किया प्लस एक विकेट भी निकाला मेरे भाई, ठीक है। आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, पिछले मैच में एक विकेट भी निकाला और बीस रन का स्कोर भी किया, तो काफ़ी अच्छी ऑप्शन रहेगी। हालांकि बॉलिंग कंफर्म नहीं रहती, एक ही ओवर बॉलिंग किया और विकेट मिल गया था। अगर भाई देखो लाइनअप आने के बाद अनाउंसमेंट हो जाने के बाद कंफर्म मालूम पड़ जाता है कि भाई इसके भी तीन से चार ओवर जाने वाले हैं, तो अपने टीम में आप यहाँ से इनको ट्राई करना मेरे भाई, अच्छी पिक है, एक ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकती है। फिलहाल के लिए ड्रॉप करके चलिएगा। बॉलिंग सेक्शन में एफ शॉट की बात करेंगे तो दोस्तों पंचानवे परसेंट सिलेक्शन है, बहत्तर पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है भाई, एएस की तरफ से खेलते हुए देखेगी। पिछले मैच में दोस्तों दो विकेट निकाला मेरे भाई, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगी, पावर प्ले प्लस डेथ में बॉलिंग करेगी तो मस्ट है पिक रहने वाली है। सोफिया स्केलेटन की बात करें तो दोस्तों 96 परसेंट सिलेक्शन है, 71 पॉइंट दे चुकी है अभी तक इस टूर्नामेंट में। ये भी दोस्तों काफ़ी गजब की प्लेयर रहने वाली है। सोफिया स्केलेटन का जो बैटिंग ऑर्डर है दोस्तों छः नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है। पिछले मैच में दोस्तों इन्होंने दो विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में एक विकेट निकाला। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से दोस्तों आपको पॉइंट देखी जाएगी। अगर यहाँ पर बॉल फर्स्ट करती है एसएस तो आप इसको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी दोस्तों अपने टीम का आप ट्राई कर सकते हो। एज अ प्लेयर आपको लेके जाना है। उसके बाद ए विलिंगटन की बात करेंगे तो तिरालीस परसेंट सिलेक्शन है, पंद्रह पॉइंट दिया था मेरे भाई पहले वाले मैच में, उतना अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस नहीं दे पाई थी, ना ही रन बना पाया था, ना ही इन्होंने विकेट निकल पाई थी, ठीक है। हालांकि दोस्तों देखो बैटिंग ऑर्डर इनका सात नंबर पे तीन से चार बार आपको बॉलिंग भी करके देने वाली है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी दोस्तों, जरूर लेके जाइएगा अपने टीम में, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर दोस्तों एल चेतली है, बीस परसेंट सिलेक्शन में आपको ट्रंप कार्ड प्लेयर मिल रही है दोस्तों। पिछले मैच में हालांकि फ्लॉप गई थी भाई, जीरो विकेट निकाल के गई थी, ठीक है, फ्लॉप गई थी, लेकिन भाई आपके लिए ट्रंप कार्ड प्लेयर रहेगी। इस बात को मैं आपको बार बार बोलूँगा क्योंकि भाई आपको ये विकेट इस मैच में जरूर निकाल के देगी मेरे भाई, ठीक है। तो इसको अपने ऊपर भरोसा जताना और इसको अपने टीम में जरूर लेके जाना। और डार्सी ब्राउन को नहीं लेके जाएंगे दोस्तों क्योंकि लगातार फ्लॉप चल रही है मेरे भाई, ठीक है। डार्सी ब्राउन लगातार फ्लॉप चल रही है। अभी जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो रहे थे ऑस्ट्रेलिया, उसमें पार्टिसिपेट की तो उसमें भी दोस्तों इसने विकेट्स काफ़ी कम निकाले थे मेरे भाई, ठीक है। और ये टी ट्वेंटी लीग में भी दोस्तों इसने पहले मैच में उतना कुछ खास किया नहीं। अगर हम कंपेयर करें यस और एल चेतली के बीच में ना, दोनों टीम्स के प्लेयर है अलग अलग है, लेकिन दोनों ही का सिलेक्शन ठीक ठाक है, मतलब थोड़ा बहुत कम ज़्यादा है, लेकिन यहाँ से इससे अच्छे प्लेयर आपको यहाँ पर एल एल चेतली दिखने को मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ से इसको लेके जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात करेंगे एस सीपल का, बासठ परसेंट सिलेक्शन है, छप्पन पॉइंट दोस्तों पिछले मैच में इसने दिया, दो विकेट दोस्तों इन्होंने निकाला मेरे भाई, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी दोस्तों, तीन से चार ओवर आपको बॉलिंग भी करके देगी और ट्रम्प कार्ड पिक भी रहने वाली है दोस्तों। आप इसको आप अपने टीम के कैप्टन भी और वाइस कैप्टन भी दोस्तों यहाँ से ट्राई कर सकते हो मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों आपको लेके जाना है मेरे भाई यहाँ से एस सीपल को मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे दो प्लेयर और बच रहे जो कि के पैटसन और यहाँ पर दोस्तों एस मोंगोरे, ठीक है। देखो एस मोंगोरे यहाँ पर आठ परसेंट सिलेक्शन है, आपको दोस्तों पावर प्ले प्लस डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर एस बॉल फर्स्ट करती है तो फिर अपने टीम में आप इसको ट्राई कर सकते हो दोस्तों। एक विकेट पिछले मैच में निकाला था, उससे पहले वाले मैच में दो विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में एक विकेट निकाला। कम सिलेक्शन है, किसी की नज़र नहीं है, लेकिन प्लेयर परफॉर्म कर रही है, शांति से अपना काम कर रही है, ठीक है। तो नज़र रखना, बॉल फर्स्ट करेगी यस तो सीधा अपने टीम में भर लेना मेरे भाई, ठीक है। के पैटसन उतने अच्छी पिक नहीं है भाई, फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग दोनों ड्रॉप करके चल सकते हो। एस सिप्पल को अपने टीम में उठाएंगे मेरे भाई, ठीक है। तो यहाँ से हमारी टीम क्रिएट हो चुकी है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो जो सबसे सेफ कैप्टन है भाई यहाँ से एलिजा पेरी, और वाइस कैप्टन दोस्तों हम यहाँ से इसको ट्राई करने वाले एलिजा गार्डनर को मेरे भाई, ठीक है। या तो आप यहाँ से टीएमसी ग्रोथ को भी ट्राई कर सकते हो, इसका बैटिंग ऑर्डर भी यहाँ पर दोस्तों चार नंबर पर आप क्रॉस कर सकते हो। एक टीम के कैप्टन इस एसएस को दे दो, एक टीम के वाइस कैप्टन को एएस को दे दो मेरे भाई, ठीक है। ये है दोस्तों अपनी ग्रैंड लीग की यूनिक टीम। साथ में दोस्तों इसके आपको टॉस होने के बाद हमारे टेलीग्राम पर दोस्तों तीन ग्रैंड लीग की टीम भी आपको मिलेगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। जाके टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। किस तरह से टीम देता हूँ बना के मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में दोस्तों दिखा दिया और बता दिया मेरे भाई, ठीक है। और अभी तक अगर आपने इस हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों क्या कर रहे हो मेरे भाई, रिक्वेस्ट आप लोगों से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक एक सब्सक्राइब हमारे लिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कीमती रहता है मेरे भाई, ठीक है। तो रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।